इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है, हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते, किसी भी दवाई को इस्तमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले, अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उप्योग करते ह हैं और आपको कोई side effect होता है तो उसमें हमारी कोई जम्मिदारी नहीं होगी गेस्ट्रोसोफेगल reflux disease यानि की GERD एक पुरानी यानि की दीर कालेक स्थिती है जिसमें पेट में acid का अधिक उत्पादन होता है नेलोस DSR कैपसूल आपके पेट में बनने वाले acid की मात्रा को कम करता है और carbon और acid reflux से जोड़े दर्द से राहत देता है आपको इसे ठीक वैसे ही लेना चाहिए जैसा इसके प्रभावी होने के लिए निर्धारत किया गया है जीवन शैली में कुछ साधारन बदलाव GERD के लक्षनों को कम करने में मदद कर सकते हैं इस बारे में सोचे की कौन से खाद्य पदार्थ नाराज की पैदा करते हैं और उनसे बचने की कोशिश करें छोटे अधिक बार भोजन करें यदि आप अधिक वजन वाले हैं तो वजन कम करने का प्रयास करें और आराम करने के तरीके खोजने का प्रयास करें सोने के 3-4 घंटे के अंदर कुछ न खाएं अपने चिकितसक द्वारा सलाह के अनुसार इसका प्रयोग करें या उप्योग करने से पहले निर्देशों के लिए लेबल की जांच करें। नेलोस DSR कैपसूल को खाली पेट लेना है। नेलोस DSR कैपसूल दो दवाओं का एक मिश्रन है डॉमपरिडोन और पैंटोप्रेजोल। डॉमपरिडोन एक प्रोकाइनेटिक है जो पेट और आतों की गती को बढ़ाने के लिए उपरी पाचन तंत्र पर काम करता है जिससे भूजन पेट के माध्यम से अधिक आसानी से आगे बढ़ता है। पैंटोप्राजोल एक प्रोटॉन पंप अवरोधक यानि की पीपी आई है जो पेट में एसिट की मात्रा को कम करके काम करता है जो एसिट से समबंधित अपच और नाराजगी से राहत दिलाने में मदद करता है। विडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको ये विडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करें। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को टन अन आल पर सेट करें धन्यवाद